सभी श्रोताओं को मेरी तरफ से दोनों हाथ जोड़कर संध्या का प्रणाम। आज मैं एक अद्भुत कथा सुनाने जा रहा हूं जो संत रविदास महाराज जी से जुड़ी हुई है। ये कथा उनके महान चमत्कारों और आध्यात्मिक शक्ति का परिणाम है, जो उनकी निस्वार्थ भक्ति और ईश्वर के प्रति अटूट विश्वास को दर्शाती है। एक बार की बात है कि जब गुरु रविदास महाराज जी अपने शिष्यों के साथ भक्ति में लीन थे, तो एक व्यक्ति ने उनकी परीक्षा लेने की सोची। वह व्यक्ति एक पत्थर का टुकड़ा लेकर आया और गुरु जी से बोला, यदि तुम सच्चे संत हो तो इस पत्थर को सोने में बदलकर दिखाओ। गुरु रविदास महाराज जी ने उसकी बात को बहुत ही धैर्य से सुना और मुस्कुराते हुए कहा कि ईश्वर की भक्ति में चमत्कार से अधिक महत्वपूर्ण है विश्वास। लेकिन फिर भी यदि तुम्हारे मन में शंका है तो मैं तुम्हारी शंका का समाधान करूंगा। उन्होंने पत्थर को हाथ में लिया, अपनी आंखें बंद की और ईश्वर का ध्यान किया। कुछ ही क्षणों में पत्थर सोने में बदल गया। ये देखकर वहां उपस्थित सभी लोग चमत्कृत रह गए। वह व्यक्ति जिसने गुरु महाराज जी की परीक्षा लेने की कोशिश की थी, वह बहुत ही अपने किए हुए पर शर्मिंदा हुआ और गुरु जी के चरणों में गिर गया। महान संत गुरु रविदास महाराज जी ने उसे क्षमा किया और कहा, ये चमत्कार नहीं, ये सिर्फ ईश्वर की कृपा का प्रतीक है। असली चमत्कार वह है जो मनुष्यों के भीतर होता है, जब वह सच्चे हृदय से ईश्वर की भक्ति करता है। इस कथा से सीखने को मिलता है कि संसार की भौतिक वस्तुएं कितनी भी मूल्यवान क्यों ना हो, सच्ची संपत्ति तो ईश्वर की भक्ति और प्रेम में है। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर अच्छी लगे तो दोस्तों में शेयर करें और लाइक करें। कल सुबह पाँच बजे फिर मिलूंगा आपसे ऐसे ही प्रेरणादायक कहानी और शिक्षा के साथ। तब तक जय गुरु रविदास महाराज जी, जय भीम। शुभ रात्रि दोस्तों।